Hello and again welcome to Padhre Classes. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो हमारी HBSE के ऊपर सीरीज चल रही है, इंफॉर्मेशन दी जा रही है आपको बहुत ही बेहतरीन। तो दो वीडियोस ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, आपको बता चुका हूं कि क्या सिलेबस है, किस टॉपिक से कितने मार्क्स आएंगे। अब बात यह थी कि लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि 47 क्वेश्चन आएंगे 70 मार्क्स के, है ना। तो वो जो 47 है उसमें से कितने क्वेश्चन किस पैटर्न के रहेंगे उसकी बात हम इस वीडियो में करेंगे। कहने का मतलब है क्वेश्चन पेपर डिजाइनिंग क्या रहने वाली है HBSE 2022 के लिए, जो प्रिपरेशन, जो पेपर होगा केमिस्ट्री सब्जेक्ट की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं। आप सभी का पढ़ पे एक बार फिर से स्वागत है। 12th class की जो केमिस्ट्री का सब्जेक्ट है उसकी बात हम करेंगे क्वेश्चन पेपर डिजाइनिंग की, Official Website के ऊपर लेके चलेंगे आपको। उसके बाद मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं play store and app store से, जिसका नाम है Padhre Online Classes. वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पे बहुत सारा कंटेंट आपके लिए जरूर है। ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर है अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो। तो चलिए अब हम सीधा चलते हैं। हमारा यहाँ पे लिखा हुआ हरियाणा विद्यालय शिक्षा board Bhiwani question paper designing. हालांकि यहाँ पे आप ईयर देख सकते हो कि ये तो सर 20-21 लिखा हुआ है, बट भाई अगर आप वहां पे Official Website पर जाओगे तो यही 21-22 के लिए है। हरियाणा बोर्ड ये छोटी छोटी सी मिस्टेक कर रहा है, इनको पता नहीं क्यों नहीं सुधार रहा है, तो सुधारना चाहिए हरियाणा बोर्ड को। वहां पे जब फाइल डाउनलोड करते हैं तो 21-22 लिखा आता है, बट यहाँ पे 20-21 लिखा हुआ, तो आप इसको 21-22 मान सकते हैं। तो पेपर जो है वो आपका ढाई घंटे का होता है, ठीक है। 70 मार्क्स का आपका पेपर होता है, 70 मार्क्स का, ठीक है। इसमें एक ही टर्म में आपका हो रहा है, एनुअल पेपर होते हैं, एक बार ही पूरे पेपर हो जाएंगे। अब बात यह आती कि सर कितने क्वेश्चन कितने मार्क्स के, किस किस पैटर्न के रहेंगे। सबसे पहली बात तो यहाँ पे के लिखा हुआ, के का मीनिंग क्या है? के का मतलब है नॉलेज, ठीक है ना, नॉलेज। तो 40% क्वेश्चन ऐसे होंगे जो नॉलेज बेस्ड होंगे, है ना। तो 28 क्वेश्चन ऐसे होंगे 47 में से जो नॉलेज बेस्ड होंगे। यू का मतलब अंडरस्टैंडिंग है, 21 क्वेश्चन अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होंगे। ए का मतलब शायद एवरेज होगा, एस का मतलब भी देखेंगे क्या होगा, सारी चीजें नीचे लिखी हुई हैं। हालांकि इनसे कोई ज्यादा हम समझ नहीं पाएंगे चीजों को, ये थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स चीजें होती हैं। हाँ, अब हम आगे बात करते हैं, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, weightage to form of questions. अब यहां पे साफ साफ देखिए क्या लिखा हुआ है इन्होंने कि आपका ई, ई का भी मतलब देखेंगे। चलो पहले इनका मतलब ही देख लेते हैं सभी का कि इसका मीनिंग क्या होता है, उसका मीनिंग क्या होता है ना, यू का मीनिंग क्या हो गया, उसका मीनिंग क्या हो गया। तो यहां पे देखिए के का मतलब नॉलेज, यू का मतलब अंडरस्टैंडिंग, ए का मतलब एप्लीकेशन, एस का मतलब स्किल। ये तो ऊपर वाले जो है भाई इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। ई का मतलब है एसे टाइप, ठीक है, और पूरा लेंथ ही। ए एस ए का मतलब short answer type, V S A very short answer type, O मतलब ऑब्जेक्टिव। तो ये बेसिकली यहां पे पैटर्न रहता है, ये बेसिकली यहां पे पैटर्न रहता है। अब शायद आप इनको अच्छे से समझ पाएंगे इस टर्मिनोलॉजी को कि यहां पे क्या लिखा हुआ है।
अब सबसे पहले यहाँ पे ई यानी कि फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है ना, ये बात हम कर डिस्कस कर चुके हैं कि 47 क्वेश्चन आएंगे जो कि आपका 70 मार्क्स के होंगे, ठीक है। अब दो क्वेश्चन मैंने बताया भी था और दोनों मैंने बताया था कि इन इन चैप्टर से पॉसिबिलिटीज बन सकती है आने की। तो दो क्वेश्चन आपका जो है फाइव मार्क्स के रहेंगे, टेन मार्क्स के, तो पांच पांच नंबर के दो क्वेश्चन आपको यहां पे मिलेंगे। उसके बाद शॉर्ट आंसर टाइप जो कि थ्री मार्क्स का क्वेश्चन होगा, तो पांच क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपका शॉर्ट आंसर टाइप के होंगे, थ्री मार्क्स के होंगे, ये पंद्रह मार्क्स के यहां से बन जाते हैं। उसके बाद पांच ही क्वेश्चन आपका वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के रहेंगे, टू मार्क्स के रहेंगे, तो टेन मार्क्स यहां से बन जाते हैं। तो अगर आप इन तीनों को मिलाते हैं टेन प्लस फिफ्टीन प्लस टेन, तो ये थर्टी फाइव बनते हैं, थर्टी फाइव। यानी कि कहने का मतलब है सब्जेक्टिव जो है वो आपका पेपर सत्तर का टोटल है, उसमें से फिफ्टी परसेंट सब्जेक्टिव है, आपको लिखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, सब्जेक्टिव है, है ना। पूरा क्वेश्चन ऐसे टाइप वाले में आपको वर्ड्स वहां पे लिखे होते हैं और यहां पे टाइमिंग भी दिया गया कि आप इन दो क्वेश्चन को करने के लिए 40 मिनट्स ले सकते हैं, आप इन दो, इन तीन, पांच क्वेश्चन को करने के लिए भी 40 मिनट्स ले सकते हैं, टू मार्क्स वालों के लिए आप 20 मिनट ले सकते हैं। अब मेन बात आती है, देखिए 35 क्वेश्चन जो है वो आपका 35 मार्क्स ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव से आ रहे हैं। अब यहां पे है ऑब्जेक्टिव वन मार्क्स, 35 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपका वन मार्क्स के होंगे, 35 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो वन मार्क्स के होंगे। क्या सारे के सारे एमसीक्यूज होंगे? ना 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 ना, सारे एमसीक्यूज नहीं होंगे। तो कहने का मतलब है भाई 50% क्वेश्चंस आपका वन मार्क्स के होंगे। तो देखिए भाई, अगर आप सिर्फ एमसीक्यूज पे ही पकड़ बना लेते हैं, सॉरी आप ऑब्जेक्टिव के ऊपर पकड़ बना लेते हैं, तो भी आपके फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट मार्क्स कंफर्म हो जाते हैं। तो इसको आप देख सकते हैं अच्छे से। तो कुल मिला के ये सारी बातें समझ में आई। मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन में ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं कि कितने, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आएंगे। अब बात ये आती कि सर ये जो 35 क्वेश्चन आने हैं, क्या ये सारे के सारे एमसीक्यू होंगे? देखिए भाई, आप सभी को पता होगा कि एमसीक्यू की क्या कहानी होती है। एमसीक्यू का मतलब होता है आपका कि भाई चार ऑप्शन दिए रहेंगे, उनमें से ही आपको कोई सिलेक्ट करना होगा। चार ऑप्शन दिए रहेंगे, उन्हीं में से कोई सिलेक्ट करना रहेगा। तो ऐसा नहीं है कि 35 के 35 क्वेश्चन आपका, अ, एमसीक्यूज आएंगे। यहां पे स्पेशली ये बात मेंशन की गई है, ध्यान से देख लीजिएगा। यस, तो यहां पे देखिए कि 18 जो है, 35 में से 18 जो है वो आपका एमसीक्यूज आएंगे, 18 ऑप्शन वाले आएंगे, ऑप्शन टिक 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 फटाफट से। उसके बाद one word answer, one word answer, आठ क्वेश्चन वन वर्ड आंसर आएंगे। जैसे भाई लिख देंगे, कोई डेफिनेशन लिख देंगे, बोलेंगे भाई बताओ ये इसका, इसकी डेफिनेशन क्या होगी, है ना, या ऐसे लिख देंगे number of atom, number, effective number of atoms for simple cubic unit cell. तो आपको एक वर्ड लिखना है कि सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल के लिए इफेक्टिव नंबर ऑफ एटम्स वन होते हैं। या बोल देंगे एफसीसी की पैकिंग एफिशिएंसी क्या होगी, है ना, तो वहां पे आपको लिखना होगा 74%, इस टाइप के, ठीक है। उसके बाद नो क्वेश्चन आपका फिल इन दी ब्लैंक्स वाले भी होंगे, नो क्वेश्चन आपका फिलिंग दी ब्लैंक्स वाले भी होंगे। 18 क्वेश्चन एमसीक्यूज, आठ question one word answer and no question आपका जो है वो फिल इन दी ब्लैंक्स वाले रहेंगे। तो कुल मिला के 35 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आएंगे, वन मार्क्स के आएंगे, 35 क्वेश्चन सब्जेक्टिव आएंगे, सॉरी 35 मार्क्स के क्वेश्चन सब्जेक्टिव आएंगे, जिनमें से दो क्वेश्चन फाइव फाइव मार्क्स के होंगे, पांच क्वेश्चन थ्री मार्क्स के होंगे, पांच क्वेश्चन टू मार्क्स के होंगे। तो ये पूरा आपका क्वेश्चन पेपर डिजाइन रहने वाला है HBSE 2022 के अंदर जो आपके पेपर होंगे उनके लिए। तो होप कि आपको पूरी कहानी समझ में आ गई होगी कि कैसे आपको ये चीजें, आपको पूरे मैंने सिलेबस बता दिया है, क्वेश्चन पेपर की डिजाइनिंग बता दी है, टॉपिक तक मैंने बता दिया है कि इस टॉपिक से इतने क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। अब एक वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर का एनालिसिस और बहुत जल्दी आपको प्रीवियस ईयर पेपर का सॉल्यूशन भी मिलेगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक जरूर करके जाना भाई, इतना बढ़िया कंटेंट आपको मिल रहा है, एक चैनल डेडिकेटेड मिल गया है जिसके ऊपर आपकी तैयारी की, आपकी प्रिपरेशन की, आपको गाइड करने की सारी वीडियोस अवेलेबल रहती हैं। तो इस वीडियो को लाइक करना है, इस वीडियो को शेयर भी करना है सारे अपने स्कूल के फ्रेंड्स का, जो भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप है, वहां पे इस वीडियो को डालो ताकि मैक्सिमम बच्चों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। और चैनल को तो सब्सक्राइब करके रखना ही है, उसमें आपका ही फायदा है। इतना कंटेंट आने वाला है यहाँ पे इस चैनल पे HBSE के रिगार्डिंग, आपकी प्रिपरेशन के रिगार्डिंग, कि आपको मजा ही आ जाएगा, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।